ओम स्यान्ति हमें एकांत में जाकर गहन चिंतन करना है ये भाग्य बनाने के दिन ये इस्वरिय मोजों के दिन दो बारा कभी नहीं आएंगे याद रह जाएंगी ये घडियां याद आया करेंगे ये च्छान के हम भगवान से मिलते थे उसने हमारी प्यार से पालना की ठी उसने हमें बहुत वरदाक दिये थे और कैसे कैसे हमने अपना संगम युक का सुन्दर समयव्यतीत किया सभी सोच लें हम अपने संगम युक के इस अनूपम काल को कैसे विता रहे हैं इसवरिय मिलन में या मनुस्यों से बाते करने में, इस वरिये सुख लेने में, या संसार की त्रशनाओं के पीछे दोडने में, वियर्थ चिंतन में, या बाबा की छत्र छाया की सर्व स्रेष्ट अनुभूती में, टाइम वेस्ट करते हुए, या प्रती पल अपना स्रेष्ट भाग्य बनाते हुए याद रखें, जो इस अमुल्य समय को सफल करेंगे, जो अपने को सर्व खजानों से भरेंगे, वही भगवान के काम आएंगे, उनके द्वारा ही इस अंसार की महान सेवा होगी, तो हम सभी एक महान सेवा के लिए स्वयम को तैयार करें, हम द्रश्टी के द्वारा सब की सेवा करेंगे, हम अपने वाइब्रेशन्स के द्वारा सब की सेवा करेंगे, हम दो मीखे बोल बोल कर दूसरों को वर्दानों की प्राप्तियों का अनुभव करा देंगे, ऐसा सुन्दर समय हमारे द्वार पर आने वाला है, जब अनेक प हमारे द्वार से कोई खाली न जाए, हमारे द्वार से कोई निरास न जाए, हमारे द्वार से सबसंतुष्ठो कर जाए, जो जिस कामना और भावना से हमारे पास आए, उसे वही प्राप्थ हो जाए, ऐसी योग की शक्ती, ऐसी पवित्रता की शक्ती, ऐसी महन शक्तियां हमे स्वयम में धारन करनी है विचार करें कोई प्यासा व्यक्ति हमारे पास आया हो हमारे द्वार पर खड़ा हो और कह रहा हो मुझे एक इलास पानी पिला दो नहीं तो मैं मरा जा रहा हूं और हम उसे पानी न पिला पाएं और हमारे द्वार पर ही वो दम तोड़ दे तो हमारी feelings कैसी होंगी के कास हम किसी का जीवन पचापाते ऐसा ही अनेक बार हमारे सामने होने जा रहा है अनेक तड़फती आत्माएं हमारे द्वार पढाएंगी हमें द्रस्टी दे दो हमारे कस ठरलो हमारे उपर विगनों के पहाट तूट चुके हैं हमारे विगन हर लो और सोच लो यदि हम उने मदद न कर पाए तो हमारी मनोश्थिती कैसी होगी हमें कितनी निरासा होगी के कास जब भगवान भग्यबाट रहा था हम भी सचेत रहे होते कास जब वो सर्व खजाने हमें दे रहा था हमने भी अपनी बुद्धी रुपी जोली को व्यर्ट से खाली कर लिया होता कास जब वो अपनी शक्तियां और वर्दान हमें दे रहा था हमने भी अपने को एकाग्रचित बना लिया होता बहुत सुन्दर समय चल रहा है समय को महत्तु देने वाले इस संसार में बहुत महान बन जाएंगे वे भगवान के काम आएंगे वे चारो युगों के लिए हीरो एक्टर बन जाएंगे वो विश्व के इतिहास में अलग-अलग समय पर महान कारिये करने वाले होंगे वो नामी ग्रामी पर्सनल्टी बन जाएंगी ऐसा सुन्दर भाग्ये बनाने का समय चल रहा है सभी सोच लें इंचनों को हम कैसे बिता रहे हैं तो आज सारा दिन इसी चिंतन में व्यतीत करेंगे और अभ्यास करेंगे बार-बार मैं पवित्रता का फरिष्टा हूँ मैं पवित्रता का सूरिय हूँ मेरे अंग-अंग से रंग-बिरंगी किरने चारो ओर फैल रही हैं और मुझे संपूर्ण फरिष्टा बन जाना है अपने फरिष्टे स्वरुप को संपूर्ण फरिष्टे स्वरुप को विज्वलाइज करेंगे और बार-बार उसे अपने में मर्ज करेंगे ऐसा देखेंगे सामने मेरा संपूर्ण फरिष्टा स्वरुप है धीरे-धीरे चल कर मेरी ओर आता है और मुझे में समाज आता है और मैं बन गया संफूम फरिस्ता ओम श्यांति